जब आप किसी पर्टिकुलर अमाउंट को पे करके किसी कार को परचेस करते हो तो जो ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स होते हैं वो आपको फीचर लोडेड कार तो प्रोवाइड करती हैं, साथ के साथ उनके लिए एक बड़ा टास्क होता है कि कार में एक सेफ्टी, जो सेफ्टी से रिलेटेड कुछ फीचर्स आपको ऑफ़र करने का और कस्टमर को फुल कस्टमर सेटिस्फेक्शन देना कार की सेफ्टी के रिगार्डिंग। उसी वजह से जो कार मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, जो ऑटोमोबाइल निर्माता होते हैं, वो आपकी कार के अंदर कुछ सेफ्टी फीचर्स देते हैं। जैसे कि हम बात करें anti theft alarming system, central locking system, engine immobilizer जैसे फीचर्स आपकी कार को सेफ्टी से रिलेटेड वो देते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Nikit Sharma और स्वागत है आज की इस वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं इन्हीं कुछ तमाम सेफ्टी फीचर्स से रिलेटेड एक सेफ्टी फीचर की, जो कि है Engine Immobilizer. ये Engine Immobilizer क्या होता है, कैसे वर्क करता है, इस अगर ये कार में है तो इससे क्या बेनिफिट्स हैं इसके, उसकी हम आज पूरी वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो Engine Immobilizer होता है वो एक एंटी थेफ्ट सिस्टम है या एक एंटी थेफ्ट डिवाइस है, जो कि आपके कार के अंदर अगर फिट होता है तो आपकी जो कार है वो मोर सेफ हो जाती है किसी बिना इमोबिलाइज़र वाली कार के कंपैरिजन में। तो ये Engine Immobilizer का वर्किंग अगर मैं आपको बताऊं तो उसका फ़ायदा अगर मैं बताऊं तो अगर आपकी कार में Engine Immobilizer लगा है तो अगर मान लो कोई दूसरा पर्सन, मान लो इस कार, जिस कार के अंदर मैं बैठा हूँ उसकी की ये है, तो कोई और इसके अंदर इमोबिलाइज़र है जिस कार के अंदर मैं अभी इस वक्त इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, तो मान लो अगर कोई दूसरा पर्सन इस कार की सेम इस हिसाब से रेप्लिका तैयार कर ले इस की की, और अगर वो इस कार के अंदर उसको लगा के स्टार्ट करे तो कार स्टार्ट नहीं होगी, वो Engine Immobilizer है। लेकिन अगर ये Engine Immobilizer नहीं होता इस कार के अंदर तो इस रेप्लिका को बिल्कुल हम क्रिएट करके इस की की इस कार को स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर Engine Immobilizer है तो इस कार को हम किसी और की से स्टार्ट नहीं कर सकते। अब ये क्यों होता है उसकी अगर मैं बात करूं तो इस की के अंदर होता है एक चिप होती है इसके अंदर साइड से लगी हुई होती है कॉइल शेप में, उसको हम बोलते हैं ट्रांसपोंडर। उस ट्रांसपोंडर का काम क्या होता है कि इस ये ट्रांसपोंडर जब हम कार के अंदर इस की को एंटर करेंगे स्विच के अंदर इग्निशन ऑन करने के लिए, तो इस चिप यानी कि जो ट्रांसपोंडर इस की के अंदर लगा हुआ है उसका वर्क होता है कि ये सिग्नल भेजता है हमारे Engine Immobilizer system को। अब Engine Immobilizer system का काम होता है इस कार को वैलिडेट करना कि ये वैलिड है या नहीं। तो ये जो हमारे ट्रांसपोंडर जो चिप होती है वो कोड की जाती है Engine Immobilizer के हिसाब से, पर्टिकुलर कार टू कार ये वेरी करती है ये कोडिंग, उसी Engine Immobilizer के हिसाब से ये कोडिंग की जाती है इस की के अंदर, ट्रांसपोंडर के अंदर। तो जब हम कार को एंटर करते हैं तो इस की को एंटर करते हैं स्विच के अंदर, तो ये ट्रांसपोंडर सिग्नल भेजता है Engine Immobilizer के अंदर। तो जो Engine Immobilizer system होता है वो वैलिडेट करता है कि ये जो transponder की सिग्नल है वो उसी हिसाब से हैं जो जो कि कोड किए कर रखे हैं इस की के अंदर। तो अगर वो वैलिडेट होता हो जाता है तो उसके बाद जो Engine Immobilizer system होता है वो मैसेज भेजता है ईसीयू यूनिट को। ईसीयू यूनिट होती है इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट। ये इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट अगर चाहेगी तभी हमारा जो इग्निशन सर्किट है और जो फ्यूल सिस्टम है वो एक्टिवेट होता है या ऑन होता है। तो जब तक अगर Engine Immobilizer इसको पूरा वैलिडेट नहीं करेगा इस Transponder chip को, तो वो ईसीयू को मैसेज नहीं भेजेगी, और ईसीयू को मैसेज नहीं भेजेगी तो जो फ्यूल सिस्टम है और जो इग्निशन सर्किट है वो ऑन नहीं होगा। तो transponder का यही काम होता है कि पूरा इससे सॉरी वो Engine Immobilizer का यही वर्क होता है कि आपकी कार को हम इस की के अलावा किसी और की से स्टार्ट नहीं कर सकते। अगर आप इसकी पूरी कंप्लीट कोई दूसरा पर्सन इसकी रेप्लिका तैयार कर ले तो जो एमआईडी है या जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है उसकी लाइट ऑन हो जाएगी, लेकिन आपका इग्निशन सर्किट और जो फ्यूल सिस्टम है वो स्टार्ट नहीं होगा, तो कार भी स्टार्ट नहीं होगी। अब इससे रिलेटेड एक और बात होती है, जैसे कई कार के अंदर आपने देखा होगा मारुति सुजुकी की, जैसे कि मारुति सुजुकी सियाज या, या फिर ब्रेजा की बात करें या कई और कंपनीज फॉक्सवैगन वगैरह की कार में क्या होता है, जब आप कार को पूरा कम्प्लीटली लॉक कर देते हो तो उसकी एमआईडी पे एक रेड कलर की लाइट ब्लिंक करती है कुछ दो या तीन सेकंड के गैप में। वो लाइट सिंपली यही बता रही है कि जो Engine Immobilizer है वो करेक्टली वर्क कर रहा है आपकी कार के अंदर। तो जैसे Hyundai की कार हो गई तो उनके अंदर कोई ये साइन नहीं आता Engine Immobilizer का। वो अगर एमआईडी पे शो होता है तो अगर आपके एमआई जो Engine Immobilizer है उसमें कुछ खराबी है तो ही आपकी एमआईडी में वो कंटिन्यू शो होता है। लेकिन कई कार्स के अंदर जैसे मारुति सुजुकी की मैंने बताई तो उनके अंदर वो ब्लिंक वाला सिस्टम होता है। अगर आप कार को लॉक कर देते तो वो Engine Immobilizer का वही होता है सिग्नल कि हाँ सही मतलब वर्क कर रहा है Engine Immobilizer आपका। तो ये थी दोस्तों Engine Immobilizer से रिलेटेड छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करें दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी और आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। अगर चाहते हैं वीडियो अपलोड होते हैं आपके नोटिफिकेशन आ जाए तो बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।